Hi friends, welcome back my channel anjali daily vlog. I hope आप सब अच्छे ही होंगे। और आज आज का ही वीडियो है, मैं आज आज ही अपलोड करने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हो तो प्लीज़ एक सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। अगर अच्छा लगेगा तो लाइक करिए, कमेंट करके बताइए कि कैसा लगा। तो फ्रेंड्स, आज एक रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करूँगी और वो भी एक ट्रेडिशनल रेसिपी है, बहुत पुराना रेसिपी है, जो कि हम लोग हम लोग को ऐसा नहीं बोल सकती हूँ, लेकिन ये बोल सकती हूँ ज़रूर कि ये रेसिपी गाँव में ज़्यादातर देखा जाता है और शहरों में तो ये सब नहीं मिलेगा। शहरों में मिलता है पर बहुत कम, जहाँ ये सब चीज़ खाते हैं लोग। पर ये ज़्यादातर मैं, मेरे हिसाब से ये महाराष्ट्र और चेन्नई में ज़्यादा चलता है, क्योंकि वो लोग ये सब चीज़ खाते हैं। तो आप लोग वीडियो लास्ट तक देखिए तो आप लोग को पता चल जाएगा। पर वैसा ही है, पर मैं थोड़ा सा अलग बनाई हूँ। ट्रेडिशनल रेसिपी है पर थोड़ी सी अलग बनाई। ये खास कर हम लोग गाँव में ऐसा ये चीज़ इसी टाइम खाते हैं जो गर्मी का मौसम हो, उसी टाइम ये सब खाते हैं, क्योंकि ये शरीर को ठंडक देता है। और ऐसा मतलब गर्मी की वजह से जो मतलब शरीर ऐसा होता है ना, हम लोग चावल हो या रोटी सब्ज़ी खा लेते हैं, पर कोई कभी-कभी ऐसा होता है कि वो शरीर कितना भी खाए ये वो शरीर के लिए नहीं, मतलब ऐसा लगता है कि पानी पियो या कुछ भी करो उतना ठंडक नहीं देता है। पर ये ऐसी एक चीज़ है रागी। रागी एक ऐसी चीज़ है, आप अगर धूप के मौसम में खाए तो ये शरीर को ठंडक देती है। हम लोग का ये मानना है, मतलब गांव में ये सब चीज़ खाते हैं, जो मैं हमेशा हर साल धूप के मौसम में ही बनाती हूँ। तो फ्रेंड्स, आज तो शनिवार है, तो सुबह सुबह उठ के मैं घर झाड़ू लगा दी हूँ और बाहर झाड़ू लगा दी हूँ। अभी ऐसा टाइम होता है ना, छः बजने से पहले ही ऐसा लगता है सूर्योदय हो गए हैं। तो देखिए बाहर भी झाड़ू लगा रही हूँ और इतना हवा लग रहा है ना, अभी कम से कम पाँच दिन हो गया है, थोड़ा ज़्यादा ही हवा चल रहा है, जिसकी वजह से पूरा आंगन है ना, पूरा का जैसे कचरा भरा हुआ हो जाता है, पत्ता सब गिरता है ना। आगे कितना सारा पेड़ है, देखिए देख सकते हैं। तो इसलिए मैं आज वो मंदिर गए हस्बैंड जी, इसलिए मैं वो आने से पहले मैं घर झाड़ू और पोछा दोनों कर लेती हूँ, जैसे कि साढ़े छः सात सात बजने से पहले। तो देखिए झाड़ू तो हो गया है और गेलू सोया है। गेलू अभी उठने वाला नहीं है, वो थोड़ा लेट में उठता है क्योंकि सुबह तो हो जाता है जल्दी, पर टाइम के हिसाब से उठ उठ जाता है। तो देखिए मैं झाड़ू तो हो गया है, अभी पोछा भी लगा रही हूँ। तो पोछा लगा दूँ, पोछा लगाने के बाद जाके नहा धो के कपड़ा वगैरह जितना है वो सब साफ़ कर लूँगी। और हस्बैंड जी आने के बाद वो दिया बाती घर पे कर लेंगे, क्योंकि अभी ऐसा है ना फ्रेंड्स, हमारे घर में सात दिन का अखंड ज्योत में लगा रही हूँ, घर के लिए, परिवार के लिए। तो इसीलिए रात और दिन अखंड ज्योत लगने की वजह से और अब हवा लगता है और सुबह सुबह मुझे उठ के ऐसा ही हर रोज़ करना पड़ता है अभी। पहले अभी झाड़ू पोछा करके नहा धो के पहले दिया, भगवान के पास जो घी है तो है ना तो दिया में डाल देती हूँ, उसके बाद में कोई काम करती हूँ, क्योंकि सुबह सुबह अभी खाना बनाना नहीं होता है। तो देखिए फ्रेंड्स, पोछा भी लगा रही हूँ, घर हो गया है और बाहर का आँगन लगा रही हूँ और किचन रूम लगा दूँगी और तुरंत जाके नहा धो के आ जाऊँगी। तो दिया बत्ती करके चाय भी बना दूँगी तो चाय पी के चले जाएँगे। और उनके बाद जाने के बाद मैं कपड़ा साफ़ कर लूँगी और जो भी है जितना खाना, जो खाना बनाना है बस वही करूँगी। आप लोग के साथ रे, रेसिपी शेयर करना है तो आप लोग लास्ट तक बने रहिए, देखिए कैसा लगा और ज़रूर बताइए कि कैसा लगे। और कहाँ कहाँ आप देखते हो, मतलब ऐसा होता है ना कि अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग लोग देखते हैं, तो हो सकता है ये आपको पसंद आए कि नहीं आए, पर ये शरीर के लिए बहुत अच्छा है फ्रेंड्स। और अगर आपकी ऐसा मतलब मिलता है तो आप ज़रूर एक बार ट्राई करिए, देखिए आपको कितना मतलब कितनी ज़्यादा बेनिफिट इसमें मिलता है। तो इस साइड में चावल बना रही हूँ, क्योंकि चावल इसीलिए कि अभी खा, दोपहर को जितना हम लोग खाना है और रात को लिए भी, क्योंकि शाम को मैं बनाती हूँ ना तो गरम गरम रात को खाना किसी को भी पसंद नहीं होता है, तो कभी-कभी मैं ऐसा ही बना लेती हूँ। और अगर बोलते हैं कि नहीं शाम को ऐसे तुरंत बनाना है तो ही बनाती हूँ, नहीं तो मैं दोपहर को ही बना लेती हूँ। तो इस साइड में चावल बैठा दी थी और दूसरी साइड मैंने चावल और पानी दोनों मैंने रात को रखी थी। रात को जो चावल से पानी निकाली थी ना, वो चावल का पानी और चावल जितना बचा हुआ था उसे नींबू डाल के रख दी थी, क्योंकि नींबू इसीलिए मैंने डाली थी कि चावल ख़राब ना हो। गर्मी का मौसम में हो सकता है ख़राब हो सकता है, इसीलिए मैंने ऐसे रखी थी, तो इसे ख़राब नहीं होता है। और उसी में ही मैं बनाऊंगी ताकि उसका स्वाद और उसका जो बेनिफिट रहता है शरीर को ठंडक देने के लिए, तो थोड़ा सा ज़्यादा रहता है। हम तुरंत पानी में बनाते हैं ना, उतना शरीर के लिए उतना ठीक नहीं होता है। वो नॉर्मल जैसे हम लोग खाना या कोई भी चीज़ जैसे जैसे रोटी सब्जी खाते हैं या चावल खाते हैं वैसा ही रहता है। पर ऐसे चावल रात को अगर ऐसे इसी तरह आप रखते हो, सुबह बनाते हो, तो शरीर के लिए बहुत बेनिफिट रहता है। तो देखिए जितना कपड़ा मैंने धोई थी वो सब कुछ पीछे डाल रही हूँ। और फ्रेंड्स इतना ज़्यादा हवा लग रहा है ना, इतना हवा लगने के बाद भी ऐसा नहीं लग रहा है कि मतलब ठंड, थोड़ा ठंडक लग रहा है। गर्मी भी उतना है और हवा भी उतना ही है। तो देखिए बाहर का मतलब कितना मौसम कैसा है, पूरा हवा मतलब ऐसा लग रहा है कि पूरा तूफ़ान आ गया है तो बनिया तूफ़ान हो गया है। तो कपड़ा मैं बाहर डाल रही हूँ, कपड़ा डालने के बाद मैं आके बनाऊँगी। तो ये देखिए, मैंने पानी छोटा कटोरी में एक कटोरी ली थी और ये जो पाउडर है ना, ये रागी की, रागी का पाउडर है, इसे पीस के मैंने डब्बा में रखी थी और मैं यहाँ तो नहीं कर पा रही हूँ क्योंकि इसमें अलग सा जैसे सिलबट्टा और दूसरा होता है ना पत्थर का, ऐसा पीसने वाला भी दूसरा होता है। तो गाँव से मम्मी भेजती है। तो देखिए, इसे पानी में डाल के दो चार चम्मच इसमें अच्छे से घोल बना देती हूँ। और घोल भी ऐसा होना चाहिए, ना पतला होना चाहिए ज़्यादा, ना ज़्यादा मोटा होना चाहिए। और देखिए, ये चावल पानी वो उबल गया था, दो उबल होने के बाद इसे डाल देती हूँ। डालने के बाद देखिए किस, किसी तरह इसे पूरा ऐसे ही मिलाते रहना पड़ेगा, क्योंकि नहीं तो वो एकदम गोल गोल सा बन जाएगा। तो देखिए किस तरह देख रहे हैं। अलग अलग में मुझे पता है सब सिर्फ रागी के पाउडर से ही बनाते हैं, जैसे कि गोल गोल बना के उसे सब्जी के साथ या कोई भी चीज़ से खाते हैं, पर हम लोग ऐसे खाते हैं चावल के साथ, ताकि चावल के साथ साथ वो भी मतलब हमें अच्छा लगे। तो सबका अलग अलग बनाने का तरीका अलग होता है और हमारा भी ऐसा अलग है। तो ऐसा ही बना दी और कम से कम पंद्रह से सोलह मिनट तक मैं इसे लो फ्लेम में मैं इसे पकाऊंगी। तो बर्तन भी जितना था उसे भी ठीक करके रख लेती हूँ, ताकि बाहर भी बर्तन और भी है उसे साफ़ करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, अभी बर्तन भी रख लेती हूँ। बर्तन रखने के बाद बाहर जो भी बर्तन है और खाना बना लूँगी, उसके बाद बर्तन साफ़ करूँगी। तो इतना हवा होने के बाद भी देखिए मेरा कपड़ा भी गीला हो चुका है, मतलब इतना पसीना हो रहा है, क्योंकि हवा तो लगता है पर ऐसा धूल के साथ तो लगता है, ऐसा लगता है कि पूरा धूल और मतलब हवा के साथ ही घुल मिल गया है, तो इसलिए थोड़ा सा तकलीफ़ होता है। तो हो गया था और ठंडा होने के लिए छोड़ दी थी मैंने थोड़ी टाइम के लिए, तो इसीलिए ऊपर से थोड़ा सा ऐसे बैठ गया था। तो देखिए इसी तरह अभी है और जैसे जैसे वो ठंडक मतलब ठंडा हो जाएगा ना, पूरी तरह से ठंडक हो जाएगा। देखिए पूरा एकदम जैसे मतलब इकट्ठा जैसे मतलब गोल आप जैसे जैसे भी इसे आकार दे सकते हैं वैसा बन जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, अभी हो गया था, चावल भी बना के साइड करके रख दी थी और ये रागी रागी और चावल की रेसिपी वो भी हो गया था। तो देखिए, और गुआर आलू टमाटर की सब्ज़ी बनाऊंगी। और ये सब्ज़ी ऐसा है, मैं ना ज़्यादा सूखा रहेगा ना ज़्यादा पानी वाला रहेगा, ये नॉर्मल रहेगा, तो इसीलिए। तो देखिए प्याज और टमाटर दो, एक प्याज है, तो प्याज एक ली थी पर आधा मैंने मसाला में पीस दी थी। मसाला में अदरक लहसुन हरी मिर्च और इसमें डाली थी एक आधा मतलब हाफ मतलब इसमें डाली थी प्याज और जीरा धनिया सब मिला के इसे ग्राइंडिंग करके रख दी थी। तो देखिए ये ये हो रहा है टमाटर, इसे थोड़ा सा ज़्यादा पक गया था, जिसकी वजह से काटने के टाइम थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा था। तो देखिए फ्रेंड्स, कढ़ाई भी गर्म हो गया है, इसमें तेल डाल दी और इसमें राई थोड़ा सा डाल देती हूँ। तो गरम उतना ज़्यादा नहीं हुआ है तेल, तो थोड़ा धीरे धीरे आराम से चटक जाए तो उसके ऊपर मैं प्याज डाल दूँगी। तो हो गया है और प्याज डाल लेती हूँ। प्याज को थोड़ा टाइम के लिए भून लेती हूँ और थोड़ा टाइम के लिए भूनने के बाद ये थोड़ा जल्दी हो जाता है, क्योंकि ये स्टील का कढ़ाई है ना फ्रेंड्स, इसलिए थोड़ा जल्दी हो जाता है। तो उसके ऊपर मैं टमाटर को डाल दूँगी, क्योंकि मसाला को भी सेट कर लेती हूँ, ताकि मसाला और टमाटर साथ में ही मिला के इसे भूनूँगी, ताकि उसका कच्चापन भी चला जाए और टेस्ट भी अच्छा हो। तो देखिए टमाटर भी डाल दी और टमाटर के साथ साथ मसाला को इसमें डाल देती हूँ, क्योंकि मसाला साथ में ही पीस लूँ, मतलब भून लूँगी ना, तो थोड़ा सा अच्छा रहता है, कलर भी उसका आ जाता है। तो हल्दी पाउडर और मिर्ची पाउडर और इसमें सब्जी मसाला का पाउडर मैं साथ में इसमें डालती हूँ, क्योंकि लास्ट में अगर मैं डालती हूँ ना, मुझे लगता है सिर्फ मसाला का स्मेल आता है। तो ऐसे डालने के बाद उसका थोड़ा सा अलग ही स्वाद आता है। तो नमक स्वाद के हिसाब से डाल रही हूँ और सब्जी को देख के ही मैं नमक डाल रही हूँ आज, क्योंकि साथ में ही मसाले के साथ है वो आराम से वो थोड़ा सा पक जाए। तो देखिए मसाला कितना अच्छा लग रहा है और सब्जी भी बहुत अच्छा लगा था। पर देखिए मसाला को देखिए पूरा का पूरा जो तेल है ना मसाला से छूट गया है। और सब्जी जितना है मैं इसमें डाल देती हूँ, आलू और गुआर की सब्जी बना रही हूँ। तो देखिए इसमें डाल के अच्छे से इसे भून लेती हूँ। भूनने के बाद मैं इसे प्लेट डाल के लो फ्लेम में थोड़ा पानी दे के इसे भून लूँगी। तो लो फ्लेम में कम से कम पंद्रह मिनट के लिए इसे छोड़ दूँगी और छोड़ने के बाद वो हो जाएगा आराम से। तो होने के बाद मैं खाने की तैयारी करूँगी। तो वीडियो पर बनी रहे फ्रेंड्स, और कैसा लगा आप लोग ज़रूर बताइए। अगर अच्छा लगेगा तो प्लीज़ एक सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, अगर कमेंट करके बताइए कि कैसा लगा। तो देखिए इतना ही पानी मैं इसमें दे रही हूँ। पानी देने के बाद इसे प्लेट डाल के छोड़ देती हूँ लो फ्लेम में। तो इसे छोड़ देती हूँ मीडियम आंच के लिए। तो मैं जाके थोड़ा सा देख लेती हूँ और कोई दूसरा काम मैं कर लूँगी। और उसके बाद मैं आके देखी तो हो गया था। तो देखिए इतना पानी है पर उसे अच्छे से इसे थोड़ी टाइम के लिए मैंने छोड़ दी थी, तो आराम से वो सूख गया था। आराम से पानी जितना था नॉर्मल हो गया था। तो फ्रेंड्स वीडियो को यहीं पर रखूँगी और, और अगर आप लोग को थोड़ा सा भी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। और मैं जाके खाना भी निकाल देती हूँ खाना खाने के लिए। तो आप सबको वीडियो लास्ट तक देखने के लिए आप सबको धन्यवाद और thank you आप सबको।